नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। delhi university का लास्ट डेट है आज एक्सेप्ट करने का आपके कोर्स जो आपको ऑफर हुए हैं, ठीक है। तो कितने बच्चों ने अभी तक ऑफर करा है, क्या फीस पेमेंट कितने बच्चों ने करा है और कब तक आप फीस पेमेंट कर सकते हैं, इसके बारे में हम आपको डिटेल में इस वीडियो में समझाने वाले हैं। तो देखिए, एक न्यूज़ आर्टिकल में अभी आप पहले आपको बताता हूं, फिर आपको पूरा डेट शेड्यूल भी बताऊंगा कि न्यूज़ आर्टिकल में ये आया है कि टोटल जो delhi university में बच्चे हैं, ठीक है ना, पहली सीट एलोकेशन आ गई है और उसका 6 अगस्त तक फीस पेमेंट करने का डेट है। 4 तारीख तक आपके पास समय है कि जो सीट आपको ऑफर हुई है वो एक्सेप्ट कर लीजिए, जो कि बहुत सारे बच्चों ने कर लिया है क्योंकि उसमें एक भी रुपया लगना नहीं है। जब आप सीट एक्सेप्ट करेंगे तो कॉलेज के पास आपके डॉक्यूमेंट जाएंगे वेरिफिकेशन के लिए और कॉलेज मैक्सिमम 5 तारीख तक वेरीफाई कर दे। अगर कुछ क्वेरी है तो क्वेरी करेगी रिजॉल्व, क्वेरी को कैसे चेक करेंगे वो भी बताएंगे आपको, ठीक है। फिर आपके पास मैक्सिमम 6 तारीख तक का समय है। अब ऐसा नहीं कि आप 4 को करिएगा, वो 5 को करेंगे तो आप 6 करिएगा। आप आज भी करते हैं, अगर मान लीजिए आज 4 है, आज कर देते हैं तो आज भी हो सकता हो एक ही दिन में वो डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर दे तो आज भी आप फीस पेमेंट कर सकते हैं। ये मैक्सिमम डेट बता रहा हूं कि 6 के बाद आप फीस पे नहीं कर पाएंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अगर delhi university की काउंसलिंग में आप बने रहना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कोर्स एक्सेप्ट करना और फीस पेमेंट करना मस्ट है, क्योंकि अगर वो नहीं करते हैं तो आगे आने वाले किसी राउंड में आपको कॉलेज कोई अलॉट नहीं होगा, आप delhi university की काउंसलिंग से बाहर हो जाएंगे। तो अगर न्यूज में देखेंगे, अभी न्यूज टेलीग्राफ इंडिया का न्यूज है, तो उसमें साफ साफ ये बताया जा रहा है कि 73,554 बच्चों ने एक्सेप्ट किया है, ठीक है। ऑलमोस्ट 75,000 सीटें हैं डीयू में सभी कोर्सेस में। तो हमें लगता है कि जितनों को गया सबने एक्सेप्ट कर लिया है, किसी ने छोड़ा नहीं है, ठीक है, क्योंकि कुछ लग भी तो नहीं रहा था, बस एक्सेप्ट बटन पे क्लिक करना था। अब उसके बाद क्या किया है, इसमें से सिर्फ 9,000 बच्चों ने पेमेंट किया है, ठीक है। तो ये हो सकता हो कि कुछ बच्चों का अभी डॉक्यूमेंट वेरीफाई ना हुआ हो, ठीक है, कुछ बच्चों का हो सकता हो डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो गया हो पेमेंट ना किया हो, उसका क्या रीजन हो सकता है मैं आपको बताता हूं। मैक्सिमम बच्चे बीएचयू और डीयू के बीच में कॉमन होते हैं, खासकर साइंस वाले बच्चे, ठीक है, क्योंकि वहां भी 3 डोमेन लगना है, यहां भी 3 डोमेन लगना है, तो वो कॉमन होते हैं। तो कई सारे बच्चे बीएचयू के रिजल्ट का भी वेट कर रहे हैं कि जैसे बीएचयू का रिजल्ट आएगा वो क्या करेंगे कि वो बीएचयू का डिसाइड करेंगे कि बीएचयू में लेना है कि डीयू में लेना है, क्योंकि थोड़ा फीस ज्यादा है, वहां पे रहने का खर्च थोड़ा ज्यादा है, तो इस वजह से तो नौ ही हजार बच्चों ने किया है। और मैं आपको सच्चाई बता रहा हूं कि 73,000 में से 20 से 30,000 सीटें पहले राउंड में खाली रह जाएंगी, ठीक है। तो जो और नीचे कट ऑफ आएंगी और सबसिक्वेंट राउंड में और लोअर मार्क्स वालों को delhi university ऑफर होगी। delhi university में एडमिशन पाना बहुत आसान है, इसलिए नहीं कि delhi university का ये ज़्यादा है या कुछ भी वो है, ठीक है, क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स बहुत ज़्यादा है, कॉलेजेस बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए आपके पास पॉसिबिलिटीज बहुत ज़्यादा है। थोड़ा बीएचयू में टफ हो जाता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे सीट्स उतने नहीं है जितनी DU में, समझ रहे बात को, कि उतने कॉलेजेस यहाँ पे नहीं है। कॉलेजेस हैं तो वो भी आपके चार कॉलेजेस हैं, जिसमें से तीन कॉलेज लड़कियों के लिए ही है, एक कॉलेज दोनों के लिए, और उसमें हर कॉलेज में हर कोर्स नहीं चलता है, यहाँ पे बस बीए और बीकॉम मेजरली चलता है, ठीक है। तो इसी वजह से तो अभी तक 9,919 लड़कों ने ही फीस पेमेंट किया है। अगर आपने भी नहीं किया तो 6 तारीख लास्ट डेट है। 5 तारीख को बीएचयू का रिजल्ट आना चालू हो जाएगा पहले राउंड का, फिर दूसरे राउंड का 7 तारीख को आएगा आएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जैसे ही बीएचयू का रिजल्ट आए या DU की कोई अपडेट आए हम आपको सबसे पहले बताएंगे, ऑथेंटिक वे में बताएंगे और अच्छे से समझाएंगे ताकि आपकी काउंसलिंग स्मूथ हो जाए। और 2024 वालों के लिए जल्द ही हम तैयारी भी कराने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए इसमें साफ साफ दिया हुआ है कि डेडलाइन से पहले आप फीस पेमेंट वगैरह कर लीजिए, ये तो आम बात है। अब अगर हम शेड्यूल पे जाए तो देखिए यहाँ शेड्यूल में भी साफ साफ लिखा हुआ है कि आपके पास 6 तारीख तक का मौका होगा, ठीक है ना। और 7 तारीख को ये लोग बताएंगे कि कितनी सीटें खाली अभी हैं, कितनी वैकेंट सीटें रह गई हैं। अब उसके लिए सेकेंड राउंड होगा, ठीक है ना। और देखिए मैं आपको पोर्टल पे भी थोड़ा दिखा देता हूं। जैसे इस बच्चे ने देखिए यहाँ पे हमारा एक बच्चा है, ठीक है ना, यहाँ पे आप चेक करोगे तो इन्होंने क्या कर दिया कि फीस पेमेंट कर दिया है, ठीक है। इन्होंने एक्सेप्ट किया, कॉलेज ने डन किया, उसके बाद इन्होंने फीस पे कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे अगर ये ध्यान से सुनिएगा, ठीक है ना, दो ऑप्शन है इनके पास, ठीक है। ये अगर चाहेंगे, अगर फीस पेमेंट कर दी है, ठीक है, उसके बाद इनके पास एक ऑप्शन है विड्रॉ एडमिशन का, विड्रॉ कर लेंगे अगर इनका बीएचयू में हो जाता है या इनको यहाँ मन नहीं है तो विड्रॉ पे क्लिक करेंगे, विड्रॉ हो जाएगा, ठीक है। अगर इनका मन है कि नहीं हमको विड्रॉ नहीं करना है, ठीक है, तो ऐसे ये बने रहेंगे, इनको और कुछ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। बस यहाँ पे अभी अपग्रेड का ऑप्शन आएगा, ठीक है, अगले राउंड में, अगले राउंड में बस इनको अपग्रेड पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। फ्लोट कहो, अपग्रेड करो या कुछ भी कहो, वो उस पर क्लिक कर लेना और कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो सेकेंड राउंड की जब काउंसलिंग चालू होगी, जो कि डेट यहाँ पे आपका दिया हुआ है दस तारीख को रिजल्ट आएगा, ठीक है ना, तो आपकी सात तारीख से चालू होगी, ठीक है। तो सात तारीख से ये चाहें तो अपर अपने प्रेफरेंसेस, जैसे मान लीजिए इनको नंबर तेईस मिला था, ठीक है, तो उससे ऊपर जो बाईस नंबर प्रेफरेंस है उसमें वो कुछ ऊपर नीचे करना चाहे तो इनके पास सात आठ दो दिन का समय होगा कि वो ऊपर वाले को कर पाएंगे, उसके नीचे वाले को नहीं कर पाएंगे, क्योंकि नीचे तो जाना नहीं है। अपग्रेड जीवन में हमेशा आदमी आगे बढ़ता है ना, नीचे कभी जाता नहीं है। तो अब क्या करेंगे, आपको तेईस नंबर मिला है तो ऊपर के बाईस में अब आपका अपग्रेड होगा तो चांस होगा, ठीक है। और अगर अपग्रेड हुआ अगले राउंड में तो ये वाली सीट ऑटोमेटिक कैंसिल होकर उसमें अलॉट हो जाती है, इस पे आपका कोई अधिकार नहीं होगा। पुरानी सीट पे आपसे पूछा नहीं जाएगा कि आपको पुरानी सीट रखनी है कि नई सीट लेनी है, ऑटोमेटिकली नई सीट मिल जाएगी पुरानी अपग्रेड कैंसिल करके, ठीक है।
तो ये delhi university की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, ठीक है। ये delhi university के लिए बहुत मेजर डेडलाइंस है। सेकंड, और आपको सात तारीख का वेट करना है। जिन बच्चों को अलॉटमेंट नहीं आई है, सात तारीख को सीट का नंबर आएगा, बहुत ज़्यादा नंबर आएगा मुझे जहां तक लग रहा है, क्योंकि देखो बीएचयू में ये भी हो सकता है या तो कि बहुत सारे बच्चे फीस पेमेंट कर दें और आने वाले समय में वो एडमिशन विड्रॉ कर ले, क्योंकि बीएचयू की धीरे धीरे अभी कट ऑफ हो जाएगी ना, पहली कट ऑफ थोड़ी हाई रहेगी, ठीक है। तो लास्ट राउंड तक आप काउंसलिंग कराइए, बीएचयू, डीयू, जो भी आपकी यूनिवर्सिटी है, ठीक है, जहां आपको सीट एलोकेट हो रहा है किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, तो आप पहले वहां जाके एडमिशन ले लीजिए। फीस की चिंता मत करिए, क्योंकि फीस आपका कंप्लीट एक एक रुपया रिफंड हो जाएगा, ये यूजीसी ने बोला है, ठीक है। तो फीस आपका पूरा रिफंड होगा, एकदम यूजीसी इस बात पे सख्त है। आपको गिवन टाइमलाइन के अंतर्गत अगर आप कैंसिल कराएंगे तो, और उस समय तक आपको क्लैरिटी आ जाएगी कि कहाँ मिल रहा है कहाँ नहीं मिल रहा है। तो इस चीज़ से एकदम परेशान आपको नहीं होना है, ठीक है ना। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में छोड़ जाइए। delhi university की ये आपकी अपडेट्स थी कि तिहत्तर हज़ार के ऑलमोस्ट बच्चों ने, सेवेंटी थ्री थाउजेंड बच्चों ने ऑलमोस्ट क्या किया है, seventy three thousand five hundred fifty four बच्चों ने एक्सेप्ट किया है, नाइन थाउजेंड के करीब बच्चों, टेन थाउजेंड के करीब बच्चों ने उसको फीस पे किया है। बीएचयू की अभी लिस्ट नहीं आई है, हालांकि बीएचयू के एडमिनिस्ट्रेशन कह रहे हैं कि पीएच कैंडिडेट्स के हायर मार्क्स वालों को पेमेंट लिंक गया है, पर हमारे पास जितने पीएच के स्टूडेंट्स हैं उनसे हमने बात किया, किसी को अभी तक पेमेंट लिंक नहीं आई है। असली पता चलेगा जब पाँच तारीख को ही आपका लिस्ट आएगा, क्योंकि पाँच तारीख को ही नॉर्मल बच्चों का जाएगा, तो ज़्यादा ज़्यादा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स उसमें है, तो उनसे हम पता लगा पाएंगे कि सच में बीएचयू का रिजल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है और कितना मेरिट जा रहा है, ठीक है। ड्यू में भी कितना मेरिट जा रहा है, सारी एनालिसिस करके हम लेके आएंगे हर एक कॉलेज वाइज, ठीक है। सारी चीज़ों के बारे में आपको परेशान नहीं होना है। स्वस्थ रहे, मस्त रहे, खुश रहे। All the best, love you बच्चों।